Let us start with the third case जहाँ पे Ranks equal है या Ranks रिपीट हो रहे हैं। रिमेंबर वो जो बड़ा वाला फॉर्मूला था वो यहाँ काम आने वाला है। चलो लेट्स स्टार्ट। पहले देखते हैं ये है क्या जो Ranks equal है या रिपीट हो रही है। देखो अगेन आपको एक्स एंड वाई दे दिया है। स्टार्ट करें थोड़ा सिंपल सम से ताकि आपको समझ में आए ये न्यूमेरिकल, ठीक है। हमें आर वन और आर टू चाहिए तो पहले आर वन निकाल लेते हैं। देखो अब क्या करोगे, यहाँ पे Ranks असाइन करनी है। फर्स्ट स्टेप यही है रैंक असाइन करना। 24 है तो दे दो रैंक 1, देन 23 है तो दे दो रैंक 2, 3 और 4, 19 19 दो बार रिपीट हो रहा है ना, इक्वल है या रिपीटेशन है, हम देख रहे हैं ना हेडिंग में ही है, तो 19 और 19 है, तो थर्ड और फोर्थ रैंक कैसे देंगे, तो नहीं देंगे, रुक जाते हैं उसके लिए। थर्ड और फोर्थ रैंक को जाने दो। 16 पे आ जाओ, इसको दे दो रैंक फिफ्थ, ठीक है, और ट्वेल्थ पे आ जाओ, ट्वेल्व को दे दो रैंक 6। अब देखो क्या करोगे, 19 19 दो बार रिपीट हो रहा है, रैंक कौन सी आनी चाहिए थी, थर्ड एंड फोर्थ, तो क्या करो थ्री प्लस फोर क्या आ जाएगा 7। रिपीटेशन कितनी बार हो रही है, दो बार, सेवन डिवाइड बाई टू करो, क्या आंसर आ रहा है 3.5, ईजी है। तो इस तरीके से आप रैंक असाइन कर सकते हो अगर रिपीटेशन है तो। क्या करो, थर्ड और फोर्थ रैंक है तो three plus four seven divided by two, answer क्या आ रहा है 3.5। करके दिखाने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ईजी है अपने लिए। तो यहाँ पे लिख दो 3.5 एंड यहाँ पे अगेन 3.5, ठीक है। सिंपल कैलकुलेशन है, जब आप कंफ्यूज हो रैंक रिपीट हो रही है ऐसे कर लो। नेक्स्ट आर टू फाइंड आउट करना है, आर टू कैलकुलेट करते हैं। देखो यहाँ पे फर्स्ट रैंक और सेकंड रैंक ही नहीं दे सकते क्योंकि 22 और 22 रिपीट हो रहा है, तो फर्स्ट और सेकंड को जाने दो। आगे बढ़ते हैं, 20 है, 20 को दे दो रैंक नंबर 3, उसके बाद क्या है 18 है, 18 को दे दो रैंक नंबर 4, उसके बाद में अपने पास क्या है 14, उसको दे दो रैंक नंबर 5, और आगे आ जाते हैं 9 पे, उसको दे दो रैंक नंबर 6। अगेन कौन सी रैंक मिसिंग है, कौन सी रैंक नहीं दी है, रैंक नंबर 1 एंड 2 नहीं दी है, तो 1 प्लस 2 3 डिवाइडेड बाई 2, क्योंकि दो बार रिपीट हो रहा है, आंसर क्या आएगा 1.5। तो किसी को भी फर्स्ट और सेकंड नहीं देंगे, 1.5 1.5 दे दो। डन। नेक्स्ट स्टेप क्या है, डी कैलकुलेट करना है। तो डी कैलकुलेट करने के लिए हम क्या करेंगे, R one minus R two, ठीक है। चलो 3.5 माइनस 6 तो will give you minus two point five, 1 minus one point five will give you again minus zero point five, next 6 minus 3 will give you plus 3, 2 minus 5 will give you minus 3, 3.5 minus 1.5 आपको मिल जाएगा प्लस Two, again five minus four तो आपको मिल जाएगा प्लस वन। ये हो गया आपका डी। डी स्क्वायर कैलकुलेट कर लेते हैं। डी स्क्वायर कैलकुलेट करने के लिए क्या करेंगे, ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर क्या होता है सिक्स ट्वेंटी फाइव, यहाँ पे पॉइंट है, बस क्या करो सिक्स पॉइंट टू फाइव लगा दो, ठीक है। टू पॉइंट फाइव नहीं होता, हमेशा टू पॉइंट फाइव जीरो रहेगा पीछे, तो यहाँ पे सिक्स पॉइंट टू फाइव लगा दो। फाइव का स्क्वायर क्या होता है ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा again point twenty five, two five that means. Three का क्या हो जाएगा नाइन, अगेन थ्री का क्या हो जाएगा स्क्वायर नाइन, टू का स्क्वायर हो जाएगा फोर और वन का स्क्वायर रहेगा वन। इजी कैलकुलेशन है, टाइम लो, पाँच सेकेंड लो और देख लो क्या कैलकुलेशन आ रही है। मेरा आंसर रेडी, आपका रेडी है? Twenty nine point five zero आपका डी स्क्वायर आपके पास आ गया है। एन क्या है हमारा, हमने सिक्स तक Ranks दिए हैं तो N is equal to six, ठीक है। ये आपका दोनों वैल्यूज आपके पास में आ गई है। फॉर्मूला क्या है हमारा, rank is equal to one minus six sigma D square plus one by twelve M Q minus M. ये पहला एम क्यू किस लिए है, क्योंकि नाइनटीन रिपीट हो रहा है, ठीक है, इसके लिए ये हमने एक बार लिख दिया। Again plus one by twelve M Q minus M. अब ये किस लिए, यहाँ पे ट्वेंटी टू भी तो रिपीट हो रहा है ना, तो एक बार और लिख दिया हमने upon N Q minus N. ये हमारा फॉर्मूला रेडी है। मैंने पहले पीछे डॉट डॉट लगाए थे, याद है ना, अगर और रिपीटेशन होती तो और लिखते, पर हमारे पास सिर्फ दो ही चीज़ें रिपीट हो रही है। यहाँ पे नाइनटीन रिपीट हो रहा है तो ये रहा, ट्वेंटी टू रिपीट हो रहा है तो अगेन एम क्यू लिख दिया हमने, ठीक है। अब फॉर्मूला में वैल्यू पुट करते हैं। देखो rank is equal to one minus six into sigma D square, वो है अपना है ट्वेंटी नाइन पॉइंट फाइव जीरो, ठीक है, plus one by twelve into M Q क्या लेंगे अब, नाइनटीन लिख दें क्या वहाँ पे, रिपीट हो रहा है ना नाइनटीन, तो नाइनटीन लिखे नहीं, नाइनटीन नहीं लिखना है, नाइनटीन दो बार रिपीट हो रहा है तो टू लिखना है, क्योंकि दो बार रिपीटेशन हो रही है, तो यहाँ पे टू का क्यू माइनस टू ये लिखना है हमें, plus one by twelve. Again क्या रिपीट हो रहा है आपका ट्वेंटी टू, कितनी बार रिपीट हो रहा है, दो बार रिपीट हो रहा है, तो यहाँ पे क्या लिखोगे टू क्यू माइनस टू, ये हो गया। एन की वैल्यू क्या है सिक्स है, तो सिक्स का क्यू माइनस सिक्स। सारी वैल्यूज हमारे फॉर्मूला में हमने पुट कर दी है। अब फटाफट से इसको सॉल्व करते हैं। One minus six into twenty nine point fifty. अब क्या करेंगे, वन बाई ट्वेल्व, टू का क्यू क्या होता है एट, एट माइनस टू करोगे सिक्स, Plus one by twelve, again two का क्यूब क्या है, टू क्यूब एट होता है, एट माइनस टू सिक्स, ठीक है, ब्रैकेट क्लोज। यहाँ पे सिक्स का क्यूब क्या है, two hundred and sixteen minus six, सारी वैल्यूज फॉर्मूला में पुट कर दी है। अगेन आगे बढ़ते हैं, one six into twenty nine point five zero, ये हमने लिख दिया है। देखो सिक्स टू ज़ार ट्वेल्व, सिक्स टू ज़ार ट्वेल्व, हमारे पास में क्या वैल्यू आ रही है, ये आ रही है one by two, one by two, तो वन बाई टू क्या है अपना पॉइंट फाइव है, तो यहाँ पे ट्वेंटी नाइन पॉइंट फिफ्टी में plus point five again plus point five करो, ठीक है, ब्रैकेट क्लोज। 216 में से 6 माइनस करो, 210 आपका आंसर आ जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं, क्या करना है यहाँ पे, one minus six into twenty nine point five zero, point five, point five, सब मिला के हो गया thirty point five upon two hundred and ten. ये हमारी वैल्यू आ गई है। आगे बढ़ते हैं, क्या करेंगे हम, one minus six into thirty point five करोगे, आंसर आ जाएगा one eighty three upon two hundred and ten. Simplify करो इसको, सिंप्लीफाई करना ज़रूरी है। ये जाएगा अपना थ्री से, यहाँ पे हो जाएगा आपका आंसर सिक्सटी वन और यहाँ पे हो जाएगा सेवेंटी। सिक्सटी वन क्या है, प्राइम नंबर है, आगे डिविजिबल नहीं है, तो डायरेक्टली अब इसको डिवाइड कर दो। यहाँ पे आते हैं, क्या करोगे, वन माइनस इन दोनों को डिवाइड करोगे, आपका आंसर आ जाएगा zero point eight seven one. Final answer क्या आ जाएगा, अपना आंसर है ज़ीरो पॉइंट वन टू एट। आपकी जो रैंक है वो आ गई है ज़ीरो पॉइंट वन टू एट। हमेशा याद रखना एम क्या है, the number of time a number is repeated, एक वैल्यू रिपीट हो रही है वो लिखना है। और समझने के लिए एक और न्यूमेरिकल करते हैं।